अस्सलाम वालेकुम, I am Zeeshan Haider from Ecomreels। तो हमारे जो eBay dropshipping का फ्री कोर्स है उसकी सीरीज़ यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। इसके तकरीबन 13 लेक्चर रेडी हो चुके हैं जो कि हमने अपलोड करने हैं और इसकी वीडियो प्रोसेस हो चुकी है और बन चुके हैं। अभी इनकी जो रिमेनिंग वीडियोस है जो कि ओवरऑल टोटल जो हमारा dropshipping सीरीज़ का ये कोर्स है 45 लेक्चर के ऊपर मुश्तमिल है। अभी हमने यहाँ पे 13 लेक्चर इसके कंप्लीट कर लिए हैं। हम यहाँ से अपना फर्स्ट लेक्चर शुरू करते हैं, why we start eBay dropshipping, और हम यहाँ से कितना पैसा बना सकते हैं eBay dropshipping से, हम कितना पैसा बना सकते हैं। हमने ये सारी चीज़ें आपके सामने एक एक्टिव अकाउंट के ऊपर प्रैक्टिकल करके रखी हैं ताकि सारी चीज़ें सिंप्लीफाई हो सकें। हमने इतना सिंपल रखा है ताकि सारी चीज़ें आपको अंडरस्टैंडिंग में ईजी हो सकें। यहाँ पे हम dropshipping के कंसेप्ट को समझ लेते हैं कि बेसिकली dropshipping वर्किंग किस तरह से कर रही है। यहाँ पे ये वाला हमें एक ऑर्डर रिसीव हुआ है जिसको हमने लिस्ट किया था 60.99 में। अगर हम इसके सोर्स की बात करें और हमने यहाँ पे ये वाला हमें कॉस्ट कर रहा है 41.99 में। dropshipping बेसिकली होती है कि आपको inventory रखने की ज़रूरत नहीं होती। लाइक हमने अपना जस्ट प्रॉफिट रख लिया। अगर हम यहाँ पे शीट के ऊपर आएँ, ये वाला हमारा सोर्स था। प्राइस अगर देखें 41.99 की है। हमने इसको लिस्ट कितने में किया, यहाँ पे 60.99 में, और हमने अपना प्रॉफिट कितना रखा, 9.85 हमने अपना प्रॉफिट रख लिया। हमें यहाँ पे inventory रखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही हमें यहाँ पे ऑर्डर रिसीव हुआ, ऑर्डर रिसीव होने के बाद हमने यहाँ पे अपने सोर्स के ऊपर आना है। सोर्स मीन हमने दोबारा अमेज़न के ऊपर आना है। ये वाला हमारा सोर्स है। यहाँ पे आके हमने यहाँ पे ऐड टू कार्ट कर देना है और यहाँ पे जो भी हमारा बायर होगा उसकी जो भी यहाँ पे डिटेल होगी वो हमने यहाँ पे कॉपी कर लेनी है। कॉपी करने के बाद हमने इस ऑर्डर को फुलफिल कर देना है। अब होगा क्या, ये वाला जो सेलर है इस आइटम को खुद ही पिक एंड पैक करेगा। पिक एंड पैक करके खुद ही कोई भी जो कैरियर है, रॉयल मेल हो गया, डीपीडी हो गया, फेडेक्स हो गया, कोई भी जो भी कोरियर सर्विसेज है, ये खुद ही सेलर उठाएगा उस आइटम को, पिक एंड पैक करेगा और खुद आइटम कस्टमर तक डिलीवर कर देगा और एक ट्रैकिंग आईडी हमें दे देगा। वो ट्रैकिंग आईडी हम यहाँ से पिकअप करके इस यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे कि एक आइटम के सोल्ड होने के बाद यहाँ पे 9 पाउंड का प्रॉफिट हो रहा है। अगर इसी तरह आपकी यहाँ पे ट्वेंटी प्लस लिस्टिंग होगी या आपकी हंड्रेड प्लस लिस्टिंग होगी तो आपके तकरीबन 50 पाउंड पर डे ऑर्डर के अंदर जो आपको प्रॉफिट होगा वो 50 प्लस पाउंड का प्रॉफिट होने के चांसेस हैं। आई होप कि थोड़ी बहुत आपको अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी कि dropshipping का जो मॉडल है वो वर्किंग किस तरह से कर रहा है। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। अगर हम यहाँ से इस अकाउंट के ऊपर आएँ, ये वाला वो अकाउंट है जिसके ऊपर हम आपकी प्रैक्टिस करवाएंगे ताकि सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो सकें, ताकि आप ए टू ज़ी सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएँ।
उसके बाद आते हैं स्टेप टू की तरफ कि हम किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं, हमारे पास कितने वे हैं। सबसे पहला हमारे पास है कि आप अपना खुद स्टोर बनाएं, खुद अपना अकाउंट क्रिएट करें। लाइक ये हमारे पास एक अकाउंट है जो कि आपकी डिटेल के ऊपर होगा, आपने अपनी डिटेल के ऊपर बनाया होगा, आप इंडिपेंडेंट होंगे, सारा काम आप खुद करेंगे। स्टोर बनाने के बाद आपने इसके ऊपर कुछ लिस्टिंग ड्राफ्ट में रख दी और उसके बाद टाइम टू टाइम आपने इसको लाइव कर दिया। ये हो गया आपका अपना स्टोर कि आपने मन मर्जी के मुताबिक ऑर्डर ले लिए, उनको ऑर्डर को फुलफिल कर लिया। आप अपनी जेब के मुताबिक यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे जितने ऑर्डर आएंगे आपने उनको फुलफिल करना है। आपका नया स्टोर होगा तो eBay आपको 14 डेज़ के बाद आपको पे आउट भेजेगा। एक तो हो गया ये मेथड। अगर हम यहाँ पे अपने सेकंड बेस के ऊपर आएँ, यहाँ पे सेकंड स्टेप के ऊपर आएँ, यहाँ पे आप पार्टनरशिप बेस और परसेंटेज बेस के ऊपर ये कैसे वर्कआउट करेगा। आप कोई भी क्लाइंट लें, पाकिस्तान बेस हो या यूके US बेस हो, आप उसके अकाउंट को मैनेज करना स्टार्ट कर दें परसेंटेज बेसिस के ऊपर या फिक्स सैलरी बेस के ऊपर। ये वाला अकाउंट हमारा dropshipping का अकाउंट है जो कि हम US में भी सेल कर रहे हैं और यूके के अंदर भी सेल कर रहे हैं। आपको इस तरह के काफ़ी जो अकाउंट हैं वो परसेंटेज बेसिस के ऊपर मिल जाएंगे। यहाँ से ये चीज़ भी क्लियर होगी। और उसके बाद अगर आपने सारी स्किल सीख ली हैं, ठीक है, सारी स्किल सीखने के बाद आप अपनी सर्विसेज सेल करना स्टार्ट कर देंगे फाइवर के ऊपर, अपवर्क के ऊपर और फ्रीलांसर के ऊपर। आप ये क्यों करेंगे? अब एक बात गौर से सुनिएगा, अब आपके लिए अपॉर्चुनिटी है इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करने के लिए। आप बहुत जल्दी रैंक कर पाएंगे। क्यों रैंक कर पाएंगे? मैं सबसे पहले आपको थोड़े से इसके बेनिफिट बता देता हूं और थोड़े से इसके डिसएडवांटेजेस है वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूं कि पाकिस्तान के अंदर अब हो क्या रहा है। मैं यहां से जाता हूं अमेज़न स्टोर के ऊपर। अब अमेज़न कह रहा है कि मैं आपको dropshipping अलो नहीं कर रहा। अमेज़न ने पाकिस्तान के बहुत से अकाउंट को सस्पेंड कर दिया है। यहाँ से मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, ऐसे अमेज़न के अकाउंट जो कि पाकिस्तान की डिटेल के ऊपर बने थे और लोग उसके ऊपर dropshipping कर रहे थे, अमेज़न ने सारे बैन कर दिए। अमेज़न ये कह रहा है मेरा जो प्लेटफॉर्म है ये अनसिक्योर हो रहा है dropshipping की वजह से, तो उसने काफ़ी जो अकाउंट है सस्पेंड करना स्टार्ट कर दिए। अब पाकिस्तान की डिटेल के ऊपर बहुत कम चांसेस है कि अमेज़न के ऊपर हम dropshipping स्टार्ट कर पाएँ। काफ़ी केसेस ऐसे हैं कि लोग dropshipping कर रहे हैं लेकिन एक जो बिगनर है वो अमेज़न के ऊपर पाकिस्तान की डिटेल के ऊपर dropshipping नहीं कर सकता। अब हो क्या रहा है, अमेज़न के जितने भी सेलर थे जिन्होंने अमेज़न सेलर अकाउंट बना के dropshipping स्टार्ट की थी, अमेज़न ने सारे बैन कर दिए, सारे बैन कर दिए। अब अमेज़न के जितने भी सेलर थे वो सारे अब eBay के ऊपर आ रहे हैं, सारे अब eBay के ऊपर आ रहे हैं, अपने eBay के अकाउंट बना रहे हैं। और उसके बाद एटसी के जितने भी सेलर थे, एटसी ने पाकिस्तान को बैन कर दिया, ट्रांसफर वाइज को बैन कर दिया। पाकिस्तान के अंदर अब एटसी की शॉप जो है वो ओपन नहीं कर सकते। अब जितने एटसी के सेलर थे सारे एटसी के सेलर भी मूव हो चुके हैं eBay के ऊपर। अब eBay के ऊपर इसकी जो डिमांड है वो बढ़ गई है, लेकिन इसके अंदर कंपटीशन बहुत कम है।
सेलर जो हैं, जो एक्सपर्ट बंदे हैं वो बहुत कम हैं, लेकिन इसके ऊपर जो यूज़र हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। आप सर्विसेज किस तरह से प्रोवाइड करेंगे? अब eBay के जो सेलर हैं, अब eBay जो सीख रहे हैं उसके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी ये है कि वो अभी eBay को स्टार्ट करें। अभी eBay के ऊपर कंपटीशन बहुत बहुत लो है और इसकी डिमांड बहुत हाई है। आप फाइवर के ऊपर जाएं, यहाँ से आपने अपना अकाउंट बनाना है। जस्ट मैंने यहाँ पे एक कीवर्ड लिखा है eBay प्रोडक्ट लिस्टिंग। eBay की बहुत सारी सर्विसेज हैं, अकाउंट मैनेजमेंट की हैं, उसके बाद डिफेक्ट रेट रिमूवल की हैं, नेगेटिव फीडबैक की हैं, अकाउंट टॉप रेटेड की हैं, ऑर्डर फुलफिलमेंट की हैं, बहुत ज़्यादा सर्विसेज हैं। और उसके बाद मैंने ये कीवर्ड लिखा, कुछ मैंने यहाँ से सेलर ओपन कर लिए, हर बंदे के ऊपर यहाँ पे ऑर्डर इन क्यूज़, कुछ ना कुछ ऑर्डर्स इन क्यूज़, हर बंदे के ऊपर ये एक नया अकाउंट है, एक इसके ऊपर फीडबैक अवेलेबल है, हर अकाउंट के ऊपर कुछ ना कुछ ऑर्डर्स इन क्यूज़ में लगे हुए हैं। अभी आपके पास चांस है, अगर आप यहाँ से इन दो ये आपके लिए वर्केबल नहीं है और ये भी आपके लिए वर्केबल नहीं है तो आप इसके ऊपर मूव कर लो। अभी टाइम है आपके पास, अगर आपने आज से अपना गिग बनाना स्टार्ट कर लिया तो बहुत जल्द आपके रैंक होने के चांसेस हैं, क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा हो चुकी है। क्योंकि अब eBay का अकाउंट पाकिस्तान से बन रहा है ना, तो जितने भी बड़े इन्वेस्टर हैं उन्होंने eBay के अकाउंट बनाना स्टार्ट कर दिए हैं। अब खुद तो नहीं ना वो मैनेज करेंगे, वो कोई वर्चुअल असिस्टेंट हायर करेंगे। पाकिस्तान के अंदर खुद वो मैनेज नहीं करेंगे, वो कोई Pakistani based virtual assistant hire करेंगे ताकि पाकिस्तानी जो प्राइस होगी वो दे पाए। अगर कोई पाकिस्तानी बंदा उसने यूके या US बंदे को तो हायर नहीं ना करना, क्योंकि उसको पाउंड या डॉलर में तो नहीं ना वो पे करेगा। तो डेफिनेटली जो पाकिस्तानी बंदा है जिसने पाकिस्तान से अपना eBay अकाउंट बनाया है तो वो पाकिस्तानी ही को वीए वर्चुअल असिस्टेंट को हायर करेगा ताकि उसका बजट भी सिक्योर रहे और उसका अकाउंट भी अच्छे से ऑप्टिमाइज हो सके। तो आपने यहाँ पे फाइवर के ऊपर भी जाके अपनी सर्विसेज सेल करनी है और उसके बाद आपने यहाँ पे अपवर्क के ऊपर भी आ जाना है। यहाँ पे भी आपने अपना अकाउंट बना के आपने अपनी प्रोफाइल सेट करनी है और उसके बाद आपने यहाँ पे फ्रीलांसर डॉट कॉम साइट है, आपने इसके ऊपर भी आके अपना अकाउंट आपने बनाना है ताकि आपको ऑर्डर आने के चांसेस स्टार्ट हों और आपकी अर्निंग का जो फेज़ है वो स्टार्ट हो सके। ये तो था Lecture 1 जिसके अंदर हमने मुकम्मल ओवरव्यू बता दिया कि आप eBay स्टार्ट क्यों करेंगे। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली eBay की मुकम्मल सीरीज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।